अल्बर्ट आइंस्टाइन को कौन नहीं जुआनता दुनिया भर के महान वैज्ञानिकों में उनकी गिंती आज भी होती है उनके बनाये गई नियमों पर अभी भी वैज्ञानिक काम कर रहे हैं आज हम आपको अभी हाल ही में वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन के निलाम हुए लेटर के बारे में बताएंगे जिसको उन्होंने अमेरिकी राश्ट्रपती को लेखा था नॉबल प्राइज विनर अल्बर्ट आइंस्टाइन को लोग एटम बंब का श्रे भी देते हैं इसको लेकर एक लेटर का जिक्र किया जाता है जिससे आइंस्टाइन ने पूर्व अमेरिकी राश्ट्रपती फ्रेंकलिन डी रूजवेल्ट को लेखा था इससे अमेरिका के सीक्रेट न्यूक्लियर प्रोग्राम मेनहेटिन प्रोजेक्ट को शुरू करने में मदद में दी थी इसके लावा जर्मनी के परमाणू कारेकरम को लेकर भी चिंता जाहिर की गई थी बता दें कि एक निलामी में ये लेटर करीब 33 करोड रूपे में बिका है बता दें कि मैनहेटन प्रोजेक्ट अमेरिका का एटम बम बनाने का प्रोजेक्ट था वहीं दुनिया का पहला एटम बम बनाने का शुरे ओपन हाइमर को ही दिया जाता है कहा जो आता है कि एटम बम बनाने के दौरान कई तक्नीकी दिक्तों का सामना करना पड़ रहा था लेकिन जब आइंस्टाइन को पता चुला कि जर्मन इन समस्याओं को हल करने में सफल हो सकते हैं तो उन्होंने राष्टपती फ्रेंक्लिन डी रूजवल्ट को इस बारे में आगहा किया था आइंस्टाइन ने इसके लिए 1949 में राष्टपती फ्रेंक्लिन डी रूजवल्ट को एक लेटर लिखा था कहा जोता है कि इस लेटर में परमाणू बंब बनाने के अमेरिकी प्रयास को शुरू करने में मदद की थी। आइंस्टाइन ने ये लेटर एक अन्य विज्ञानिक लियो सिज्राल्ड की मदद से लिखा था। जुआनकारी के मुताबिक 1944 और 1941 में दो खोजे की गए थी। उनमें दिखाया गया था कि बंब बनाना संभव था। आटम बंब बनाने में इस्तमाल किये जुआने वाले यूरेडियम के प्रिटिकल मास का पता लग गया था। और ये पुष्टी भी हो गई थी कि फ्लूटोनियम फिजन से गुजर सकता है और बं में इस्तमाल भी किया ज़ा सकता है। जसके बाद दिसंबर 1941 में सरकार ने एटम बंब बनाने के लिए मैन हिटन प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। बता दें कि इससे पहले भी आइंस्टाइन से जुड़ी चीजों की निलामी हो चुकी है। 2021 में आइंस्टाइन की थियोरी ओफ रियालिटी सिर्धान्त के कुछ दुरलब दस्तावेजों की भी निलामी हुई थी। ये दस्तावेज 13 मिलियन डॉलर यानी 108 करोड में विके थी। हाला कि पच्चों के मामले में आइंस्टाइन का नया रेकॉर्ड होगा। वहीं साल 2018 में उनका एक पत्र 23.5 करोड में विका था। जिसमें उन्होंने इश्वर और धर्म के बारे में बात की थी। विज्यानिक आलबर्स्टाइन के सिधानतों पर अभी भी दुनिया चल रही है। लेकिन सच में अभी भी हाल ही में उनका एक लेटर 33 करोड रुपे में निलाम हुआ था। इसी तरह की तमाम खबरे और अन्य अपजेट्स के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रहे पंजाब केस्टी.com